Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बिल्कुल Street स्टाइल फुले फुले सॉफ्ट कुलचे। कुलचे जब भी हमें खाने होते हैं हम स्ट्रीट पे ही जाके खाते हैं, क्योंकि वहाँ के कुलचे बहुत अमेजिंग होते हैं। लेकिन आज मैं जो रेसिपी लेकर आई हूँ बिल्कुल Street स्टाइल है। घर में आप बाजार जैसे देखिए, है ना, बिल्कुल बाजार जैसा टेक्सचर, एकदम फ्लफी है, सॉफ्ट है। तो बहुत ही शानदार बिना ईस्ट के हमने कुलचे बनाए हैं। आप अपने घर में रखे कुछ ही सामान से इन्हें बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो ये जो रेसिपी है ये नो फेल रेसिपी है, आप बिल्कुल भी फेल नहीं होंगे। और एकदम Street स्टाइल खाना जब आपका खाने का मन करे तब आप ये कुलचे अपने घर में ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएंगे। तो कुलचे बनाने के लिए सबसे पहले हम लेंगे मैदा। तो ट्रेडिशनली ये मैदा से ही बनते हैं, लेकिन अगर आप मैदा स्किप करना चाहते हैं तो इसकी जगह गेहूं के आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैंने लिया है ढाई कप, इसी के हिसाब से मैं आपको मेजरमेंट दूंगी सारी चीज़ों का। ढाई कप मैदा या आटे में हम डालेंगे स्वाद के हिसाब से नमक, एक टेबल स्पून इसमें चीनी, पिसी हुई चीनी, दानेदार चीनी आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हाफ टी स्पून हम इसमें डालेंगे baking powder, half teaspoon baking soda. सारी चीज़ें मिला कर दिया अच्छे से, देखिए बिल्कुल ऐसे मिला देना है। तो यहाँ पर आज हम ईस्ट का इस्तेमाल नहीं करेंगे, उसके बिना ये कुलचे आप बनाकर देखना बहुत शानदार बनेंगे, फ्लफी बनेंगे, बाजार जैसे बनकर तैयार होंगे। उसके बाद एक चौथाई कप मैंने लिया है इसमें दही, तो दही डालकर अच्छे से मिला दें। तो गेहूं का आटा या मैदा जो भी आप ले रहे हैं ना, उसमें दही अच्छे से मिलानी है। उसके बाद मैंने लिया है एक कप पानी, तो थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, पानी गर्म नहीं है, नॉर्मल पानी है। तो यहाँ पर देखिए चिपचिपा सा डो तैयार हो गया है। थ्री फोर्थ कप पानी लगा है, आपका जो पानी है एक कप भी लग सकता है, उससे थोड़ा कम या ज़्यादा भी हो सकता है। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका डो बना लीजिए। डो थोड़ा चिपचिपा सा यहाँ पर है, तो इस स्टेज पर इसमें डालेंगे दो टेबल स्पून रिफाइंड ऑयल। आप यहाँ पर मेल्टेड बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, शुद्ध घी भी डाल सकते हैं। तो घी तेल जो भी आप डाल रहे हैं उसे डालने के बाद तकरीबन चार से पाँच मिनट इस डो को अच्छे से चिकना कीजिएगा। ये जो डो है ना एकदम अच्छे से स्मूथ होना चाहिए, बहुत ही बढ़िया टेक्सचर इसका हो जाएगा। और आपका जो हाथ है ना जिससे आप डो बना रहे हैं एकदम क्लीन हो जाएगा। तो बस यही साइन होता है कि डो एकदम परफेक्ट है। जब आपका हाथ एकदम क्लीन हो तब बस इस डो पे थोड़ा सा तेल या घी लगाकर ढक्कन लगाकर इसे मिनिमम एक घंटा रेस्ट कराना है। मैक्सिमम आप इसे दो घंटा भी रेस्ट करा सकते हैं, रिजल्ट और भी अच्छा आएगा। तो मैंने एक से डेढ़ घंटा इसे रखा, उसके बाद ये थोड़ा सा जो है मुझे साइज में डबल लग रहा है, बड़ा सा लग रहा है, डबल नहीं हुआ है लेकिन थोड़ा सा बड़ा है। तो बस इसमें जो एयर अभी आया है हम उसे निकाल देंगे। तो इसको एक दो बार पंच करेंगे। अगर आप इसे दो घंटे के लिए रेस्ट कराएंगे तो ये साइज में डबल भी हो जाएगा। तो मैंने इसे एक घंटा ही रखा था, इसलिए ये वॉल्यूम में थोड़ा सा बढ़ गया है। तो बस इसकी जो एक्स्ट्रा एयर थी हमने उसे रिलीज कर दिया है, पंच कर दिया है। अब जितना मैंने डो लिया है उस डो में से छः बॉल्स बनाएंगे। तो यहाँ पर इक्वल साइज के छः बॉल्स बनकर तैयार होंगे, यानी कि हमारे जो कुलचे हैं वो छः बनकर तैयार होंगे। और जो ये कुलचे हैं ना साइज में थोड़े से मोटे होते हैं, छोटे होते हैं, तभी ये फ्लफी और सॉफ्ट बनते हैं। जैसे हम रोटी बनाते हैं, पतली बनाते हैं, तो ये ऐसे नहीं बनते हैं। हल्का सा मैदा पहले या आटा आप स्प्रिंकल करिएगा अपने चकले के ऊपर। उसके बाद देखिए इस प्रकार से थोड़ा सा दबाना है कि कैसा डो है आप देख ही सकते हैं। तो ज़्यादा हार्ड नहीं है, ना ही ज़्यादा सॉफ्ट है। तो बस अभी हल्के हल्के हाथों से इसे बेल लीजिएगा। अगर इसकी शेप अनइवन है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, कुलचे ऐसे ही होते हैं, अनइवन शेप के होते हैं।
तो आप इसे ओवल में या राउंड में कैसा भी बेल सकते हैं। थिकनेस देखिए इसके कैसा मैंने बेला है। तो बेलते हुए ज़्यादा प्रेशर ना डालें इस पर हल्के हल्के हाथों से बेलिएगा। ये देखिए, इस तरह की थिकनेस इसमें होनी चाहिए। और बस अब एक तरफ़ इसे पानी लगा लीजिएगा हल्का सा। तो पानी लगाने से सॉफ्ट बनते हैं। तो हल्का सा पानी मैंने लगाया है और यह है तवा। तो जो हमारी फ्लेम है वो लो है, लो फ्लेम पर इसे डालेंगे और इस तरीके से थोड़ा सा पानी भी डालेंगे और ढक्कन लगाकर इसे तब तक पकाएँगे जब तक कि इस तरीके के बबल्स ऊपर ना आ जाएँ। और जैसे बबल्स ऊपर आए तब आप इसे फ्लिप कर दीजिएगा, वापस से थोड़ा सा पानी डालकर ढक्कन लगाकर इसे पकाइएगा। तो बैक साइड में भी देखिए स्पॉट आ गए हैं लाल लाल। तो इसे बिल्कुल लाल लाल नहीं करना है, इसे एक बार और पकाया जाता है। तो बस सारे कुलचे लो फ्लेम पर आप इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए बना लीजिएगा। इन्हें बिल्कुल लाल लाल नहीं करना है। और ये देखिए, अगर आप मसाला कुलचा बनाना चाहते हैं, गार्लिक कुलचा बनाना चाहते हैं तो उसे भी आप बिल्कुल इसी प्रोसेस को फॉलो करके बना सकते हैं। ये देखिए, बिल्कुल ऐसा कलर आ जाएगा। जब बस साइन यही है कि जब ऊपर में बबल आ जाए ना, तब आपको उसे फ्लिप करना है, फ्लेम लो रखनी है। तो ये देखिए, जो मसाला कुलचा है, गार्लिक कुलचा है, आपको क्या करना है, जिस साइड पानी लगाते हैं ना, उसकी दूसरी साइड आप इस पर थोड़ा सा धनिया, गार्लिक, कलौंजी या फिर काले तिल लगाकर इसे सेक सकते हैं। अब फाइनली कुलचे कैसे सेके जाते हैं, देखिए सारे कुलचे बना लीजिएगा पहले, फिर एक तवे पर आप डालेगा बटर घी। उसके बाद ये जो कुलचे हैं, अभी इसका कलर देखिए कितना हल्का है। तो इनिशियली आपको बिल्कुल लाल लाल नहीं बनाना है इसे, हल्का से ही सेकना है। कुलचे ऐसे सेके जाते हैं जैसा आप देख रहे हैं, बाद में बटर में उनको सेका जाता है तो वो बहुत टेस्टी लगते हैं। तो बटर डालेंगे, अच्छे से मेल्ट करेंगे बटर को, उसके बाद ये जो कुलचे ना दोनों तरफ़ से लाल लाल होने तक दबा दबा कर सेक लेंगे। तो बस इस प्रकार से सारे कुलचे बनाइए, दबा दबा कर उन्हें सेके, ये बहुत टेस्टी बनते हैं। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। तो एकदम यमी सा, टेस्टी सा हमारा Street स्टाइल कुलचा बनकर तैयार है, जो कि कुछ ही मिनटों में बनके तैयार हो गया है। ये देखिए, तो बस ऐसे इन्हें इन्हें बनाना और इसके साथ ना छोले हो या फिर सफ़ेद वाली मटर हो, जो चाहे आप इसके साथ बनाकर एंजॉय कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तो जब भी आपको बाज़ार जैसा खाना खाना है तब आप अपने घर में इस प्रोसेस को फॉलो करके कुलचे बहुत आसानी से बना सकते हैं। अगर आपको आज की कुलचे की रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.